सिर्राम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिष्था राश्टिय गौरव का एक एथ्यासिक उसर है निश्चिंत रहिए प्रवराम की किरपा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कुएं बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफियू नहीं लगेगा अब इतु यहाँ दिपोच्सो रामोच्सो और यहाँ की गलियों में सिर्णाम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लिला का बिराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोषना भी है पुरा बिश्व दिब्ब और भब्ब योद्ध्या का साखसाथ कार कर रहा है आज जी सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योद्ध्या पुरी का विकास हो रहा है वा प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सकते और दूर दरिष्टा के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सहोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक आयोध्या, आयुस्मान आयोध्या, सवच्छ आयोध्या, सक्सम आयोध्या, सुरम्य आयोध्या, सुगम्य आयोध्या, दिब्य आयोध्या और भव्ययोध्या की रूपे पुन्रद्धार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कार्य हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है, राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है, नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है, भौश्यकी जरुतों को देखते वे, आधनिक पैमाने के अंसा सभी नगरिये स्विवधाएं भी विक्सित हो रही है, इस मौक सदाइनी नगरी को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेना से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया रहा है, पुरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों, संतों, प्रेटकों, सोधार्ति जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और से अग्रसर किया जा रहा है, यह एक नगर या तीर्थ भर का विकास नहीं है, यह उस विश्वास की विजय है, जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन महंगिकार किया गया है, यह लोक भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है, और स्री राम लिला की प्राण प्रतिष्था का समारो, भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को समरस की एक अभिव्यक्ति सिद्ध कर रहा है, स्री राम जन्भुई मंदिर की अस्थापना, भारत की सांस्कृतिक पुनर जागनन का अ प्रवराम की किर्पा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कुए बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गड़ा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अपे तो यहां दिपोच्सो रामोच्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवदपुरी का मैं राम लला का विराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोचना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका राम राज्य भेदभाव रहित समरत समाज का द्योतक है और हमारे सश्वी प्रधान मंत्री जी की नीतियों बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जन्भुमी मंदिर के सपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों अभियंताओं शिल्पियों और सिर्राम जन्भुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादिकारियों को हिर्दै से धन्यबाद पुना आप सभी को राम लला के विराजने की इस एथियासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिये प्रधान मंत्री जी आदरिये सरसंग चालक जी माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभाओं का में एक बार फिर से हिर्दै से स्वागत और अविनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज की स्रामत्सों के उसर पर कोटी कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाने को बिराम देता हूँ जै जै सीता राम